हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? तो स्वागत करते हैं आपका अपने इस YouTube channel CHS JNV study capital पे। ओ सॉरी, यूट्यूब चैनल नहीं, आप लोग मुझे ऐप पे देख रहे हैं। यस, ऐप पे हम लोग हैं, आ, आपकी क्लास कंडक्ट करा रहे हैं और आपको पूरा का पूरा सिलेबस कवर करा रहे हैं एक महीने के अंदर जेएनवी एंट्रेंस एग्जाम के लिए। हाँ, मुझे पता है कि आप लोग फिफ्थ स्टैंडर्ड में हैं और आप चाह रहे हैं कि आपका जो एडमिशन है वो नवोदय विद्यालय में हो जाए क्लास सिक्स स्टैंडर्ड में। तो बिल्कुल हम आपके साथ में हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि मैं सीयूईटी पे पढ़ाता हूं, हाँ आपको पता है कि मैं सीएचएस पे पढ़ाता हूं, लेकिन आप सर क्लास सिक्स वाले स्टूडेंट्स के लिए क्या कर रहे हैं? तो मैं यहाँ पे आपको मैथ्स में गाइड करने आया हूं, क्योंकि मुझे पता था कि कहीं ना कहीं किसी नए टीचर को लाऊंगा तो इस एक महीने के सफर में आपको बहुत ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा। तो मैं सोचा कि भाई क्यों ना मैं ही जाऊं और अपने अपने छोटे छोटे जो प्यारे छोटे छोटे भाई हैं, मेरे जो स्टूडेंट्स हैं, उनकी हेल्प करूं कि आप भी जो है नव-, नवोदय विद्यालय में सिलेक्शन ले लें और मेरा नाम रोशन करें। सिंपल सी बात है। चलो तो आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा मैं अपना स्टाइलस ले लूं और एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बता दूं। मैं इंपॉर्टेंट चीज ये बता दूं कि पूरी की पूरी सीरीज जो है हमारी मैथमेटिक्स की बहुत ही शानदार रहने वाली है। जो भी चैप्टर से जो भी सिलेबस है मैंने आपको बता रखे हैं ऑलरेडी, आपने पहली वीडियो देख रही होगी। इस वाले वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं किस तरीके से आपको पढ़ना है। तो सबसे छोटे लेवल से स्टार्ट करते हैं, लेकिन हाँ हमारा लेवल जो है छोटा रहेगा लेकिन बहुत शानदार रहेगा, क्योंकि हर एक चीज को हम बहुत ही डिटेल में पढ़ने वाले रहेंगे। ठीक है, तो डिटेल में किस तरीके से पढ़ेंगे सर? डिटेल में इस तरीके से पढ़ेंगे कि हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को नवोदय विद्यालय के सॉल्व करते हुए चलेंगे। हर एक क्वेश्चन जो नवोदय विद्यालय के एग्जाम में आए हुए वो हम लोग सॉल्व करेंगे इसमें भी, और अंत में चल के यूट्यूब पे भी सॉल्व करेंगे और फोड़ देंगे एकदम। ठीक है, चलो अभी के लिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जवाहर नवोदय विद्यालय 2024 क्लास सिक्स एंट्रेंस की तैयारी करते हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं क्या होता है addition of whole number. Addition of whole number को हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं? हिंदी में हम लोग कहते हैं पूर्ण संख्याओं का योग। क्या कहते हैं? पूर्ण संख्याओं का, पूर्ण संख्याओं का योग कहते हैं। पूर्ण संख्याओं का योग कहते हैं। सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज आपको पता होनी चाहिए कि पूर्ण संख्या होती क्या है, मतलब आपका ये होल नंबर क्या होता है। तो होल नंबर के बारे में अगर मैं बात करूं तो जो भी आपको डिजिट्स दिखाई देते हैं one two three four five six seven eight nine, ये सब आपके क्या हैं? ये आपके होल नंबर्स हैं। एक चीज, एक चीज और बता दूं मैं, कभी आपको दिखे two point five, root three, one point six, तो ये सब रूट में, पॉइंट्स में आपके होल नंबर नहीं होते। होल नंबर मतलब पूरा नंबर, आधा अधूरा नहीं, पूरा नंबर। ठीक है, तो वही पूरा नंबर आपका क्या है? होल नंबर है, पूर्ण संख्या है। लिखा हुआ ना भाई, पूर्ण संख्या है, मतलब अपूर्ण नहीं चलेगी, हमें पूर्ण चाहिए। चलो इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, हम लोग इस चैप्टर का नाम अगर मैं हम लोग बात करें तो चैप्टर का नाम है पूर्ण संख्याओं पर आधारित चार आधारभूत संक्रियाएं। मतलब पूर्ण संख्या पर आधारित मतलब क्या, जो आपके होल नंबर्स पे बेस्ड हैं, चार आधारभूत संक्रियाएं। चार कौन कौन से? डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, यानी कि जोड़ घटाना गुणा भाग। ये चार संक्रियाएं आपको पूर्ण संख्याओं पर किस तरीके से करनी है वो सारी चीजें हम लोग इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। हालांकि एक लेक्चर में तो सारा कुछ डिस्कस नहीं कर पाएंगे, तो पहले लेक्चर में हम लोग एडिशन को डिस्कस करेंगे, यानी कि आपका जोड़ पूरा का पूरा हम लोग कवर करेंगे। जोड़ ऐसा नॉर्मली नहीं कि two plus six is equal to eight, ऐसा नहीं होने वाला है।
नहीं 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 नहीं, हम लोग डिस्कस करेंगे किस तरीके से हम लोग सम संख्याओं को पूरा ऐड करते हैं, आरोही क्रम में अवरोही क्रम में किस तरीके से हम लोग विषम संख्याओं को ऐड करते हैं, मतलब ऑड नंबर्स को कैसे ऐड किया जाता है, इवन नंबर्स को कैसे ऐड किया जाता है, टोटल नंबर्स को कैसे ऐड किया जाता है एक फॉर्मूले से, वो सब हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि हम लोग हैं स्मार्ट, कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, फिफ्थ में पढ़ रहे हो और आप देने जा रहे हो एक कंपटीशन का एग्जाम, मतलब कॉम्पिटेटिव एग्जाम, मतलब जहां पे आपके साथ में कई सारे स्टूडेंट होंगे और फाइट करेंगे एक एग्जाम को, आ, मतलब एक एग्जाम को क्रैक करने के लिए, ताकि आपका एडमिशन हो सके नवोदय विद्यालय में, आप भी पढ़ सके देश के जाने माने रेपुटेटेड स्कूल में, ठीक है। तो एक जोश भर लो, जुनून भर लो कि हाँ भाई मुझे एडमिशन लेना है जवाहर नवोदय विद्यालय में, मुझे पढ़ना है। तो भाई उसमें पढ़ने के लिए क्या करना पड़ना, रगड़ना पड़ेगा, रगड़ना पड़ेगा। रगड़ने का मतलब ये कि मेहनत करनी पड़ेगी। एक महीने का समय है, इस एक महीने के समय में जी जान लगा दो, फोड़ दो एकदम भाई, आग लगा दो, गली मोहल्ले में हल्ला कर दो कि मुझे जवाहर नवोदय विद्यालय में जाना ही जाना है, ठीक है, एकदम पूरा आफत कर दो। चलो, तो इसी जोश के साथ में, इसी उमंग के साथ में हम लोग चलते हैं, अपने इस सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। हाँ, आपको पता है स्टडी कैपिटल पे हम लोग पढ़ रहे हैं। स्टडी कैपिटल रेपुटेड प्लेटफॉर्म है, इंडिया का नंबर वन प्लेटफॉर्म है, जहां पे हम लोग सीएचएस, जेएनवी हर एक स्कूल एंट्रेंस की तैयारी करते हैं। हालांकि आपको पता है कि ये एक ऐसे चैनल का स्रोत है जहां पे हम लोग ऑलरेडी अच्छे खासे फैन बेस के साथ में है, जहां पे अच्छा खासे सब्सक्राइबर बेस के साथ में है, ठीक है। डेढ़ लाख संख्याओं के साथ के बाद हम लोग सीएचएस में भी, जेएनवी में भी अपने कदम को आगे बढ़ा रहे हैं और लगातार अपार सफलता के बाद हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। मेरे प्यारे छोटे भाई बहनों, इसलिए मुझे लगा आपको बताना जरूरी है। चलो आगे देखो भाई, सबसे पहली चीज इसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, सबसे पहली चीज इसमें पढ़ेंगे हम लोग किस तरीके से नंबर्स को ऐड किया जाता है, ठीक है। नंबर्स को ऐड किया जाता है, समझो नंबर्स को ऐड करने का मतलब मान लो आपके पास में है क्या, one plus two plus three plus four plus five, ठीक है। तो ये सारी चीजें कैसे ऐड होती हैं, आपको बचपन में सिखाया गया था कि ये जो प्लस होता है इसको हम लोग जोड़ का निशान कहते हैं। क्या कहते हैं, जोड़ का निशान कहते हैं, इसे हम जोड़ समझते हैं, यानी कि धन, धन का निशान मतलब क्या, जोड़। अब अगर आपको लिखा हुआ वन टू थ्री फोर ऐसे प्लस प्लस का सिंबल लगा हुआ, मतलब आप सिंपली ऐड कर देते हो क्या, four three seven two nine one ten कर दिए, वेरी गुड। ऐसे आपको जोड़ किया जाता है। सिंपल तरीके से अगर देखें तो दो चार छह आठ अगर लिखा हुआ है, एक दो तीन चार लिखा हुआ है, तो आपको ऐसे ऐड करना पड़ता है, तो ऐसे आप प्लस लगा देते हो, आठ चार बारह, दो हासिल एक, छह तीन नौ, एक दस जीरो हासिल एक, चार दो आठ एक नौ, चार दो एक तीन, ऐसे आप तीन हजार नौ सौ दो आंसर ला दोगे, ठीक है। ये सब तो आसान तरीके होते हैं। यहां से थोड़ा हम लोग अपना लेवल अप करेंगे। लेवल अप करने का मतलब क्या, आपसे पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि आप मुझे बताइए पूर्ण संख्याओं का एन डिजिट तक योग बताइए। एन डिजिट मतलब क्या सर, जैसे आप लेके गए एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, अब आप ऐसे लिखते तो नहीं जाओगे सौ दो सौ तक, तो आप क्या बोल दोगे, dot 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 दो सौ। तो मतलब यहां पे क्या पता चला कि ये एक से लेके कहां तक संख्याएं लिखी गई हैं, दो सौ तक संख्याएं लिखी गई हैं, ठीक है। कहां तक लिखी गई हैं, दो सौ संख्याएं लिखी गई हैं। मतलब अब आपका ये एन हो जाता है, ये क्या माना जाता है आपका, एन माना जाता है। एन कितना, दो सौ डिजिट तक, कितना, दो सौ डिजिट तक। कितनी बार गया होगा भाई ये, दो सौ बार गया है, तभी तो हमने एन बराबर क्या रख लिया, दो रख लिया, ठीक है। एन मतलब आपकी वही कितने डिजिट तक गया हुआ है, ठीक है। आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए एक सेकंड, हाँ सब कुछ सही से लिखा जा रहा है। चलो यहीं पे लिख देता हूं क्या, अगर आपका लिखा है one plus two plus three plus four dot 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 और दो हंड्रेड तक लिखा हुआ है, दो सौ लिखा हुआ है, तो मतलब आपका एन बराबर कितना आया, दो सौ आया। ये आपका एन क्या है, ये आपका एन ये है, ठीक है, एकदम स्पष्ट रूप से समझिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखो पहली चीज क्या, आपसे पहला क्वेश्चन करेगा कि प्रथम, प्रथम एन संख्याओं का, एन संख्याओं का, या आपसे बोलेगा प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का, क्या, प्राकृतिक संख्याओं का, प्राकृतिक संख्याओं का योग बताइए, ठीक है, योग बताइए। चलिए पहले चीज तो मैं एक छोटा सा क्वेश्चन देता हूं आपको, ठीक है, आपको एक छोटा सा क्वेश्चन देता हूं। चलो पहला क्वेश्चन क्या देता हूं, आपको ऐड करना है। क्या ऐड करना है सर, आपको करना है one plus two plus three plus four plus five plus six plus seven plus eight plus nine plus ten plus eleven plus twelve. चलो यहीं तक देते हैं। आपको इन ट्वेल्व डिजिट को ऐड करना है। कैसे करोगे आप लोग, आप दिमाग लगाओगे। कैसे दिमाग लगाओगे सर, दो एक तीन, तीन तीन छह, छह चार दस, दस पांच पंद्रह, पंद्रह छह इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ छब्बीस, एक मिनट गलत हो गया फिर से। ऐसे मतलब आप लोग भी करोगे भाई, अब सोचो मुझसे गलती हो रही तो आपसे तो होगी ही होगी। चलो फिर से देखो, दो एक तीन तीन छह चार दस पांच पंद्रह पंद्रह छह इक्कीस इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ छत्तीस, छत्तीस नौ पैंतालीस, पैंतालीस दस, पैंतालीस दस पचपन, पचपन और ग्यारह पचपन एक छप्पन दस छाछठ, छाछठ और बारह छाछठ सड़सठ अड़सठ दस अठहत्तर, यानी कि इनका सर सम आया कितना, अठहत्तर आया, यानी कि सेवेंटी एट आया। अब मैं आपको कहूं कि आपको इतना ज्यादा दिमाग नहीं लगाने की जरूरत है, बस एक फॉर्मूला याद करने की जरूरत है। तो आप कह, क्या कहेंगे, आप कहेंगे वाह sir you are so great sir. तो बिल्कुल आपको एक फॉर्मूला याद करने की जरूरत है। क्या, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के योग का फॉर्मूला होता है एन ब्रैकेट में एन प्लस वन बटे दो। ये एन क्या है सर, ये एन आपकी लास्ट डिजिट है, यानी कि लास्ट डिजिट, यानी कि अंतिम संख्या, अंतिम संख्या, अंतिम संख्या क्या, जैसे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ लिखा गया तो अंतिम में कौन है, बारह, तो एन बराबर कितना हो गया, बारह। चलो सर लिख लिया मैंने। अब देखो फॉर्मूला लगाओ, लास्ट में क्या है, बारह ब्रैकेट में बारह प्लस एक बटे दो, ठीक है, सिंपल सा ही फॉर्मूला है, हमने लिख दिया। अब बारह एक तेरह, चलो हमने क्या लिखा, बारह गुने तेरह बटे छह। अगर आपका ब्रैकेट लगा हुआ, ब्रैकेट के बाद में जस्ट संख्या लिखी हुई है, कोई सिंबल नहीं है, तो मतलब वो मल्टीप्लीकेशन का सिंबल होता है, यानी गुने का सिंबल होता है, ठीक है। चलो तो हमने यहाँ पे काट दिया क्या, छह दूनी बारह, ठीक है, एक सेकंड क्या है, हाँ छह दूनी बारह, ठीक है, बारह ही था ना, ठाक ठाक ठाक, अरे सॉरी छह कहां से आ गया, यहाँ से दो होता है, सॉरी यहाँ क्या होता है, ये दो लिखा है तो यहाँ पे दो लिख दिया, तो दो छंगे बारह, तो छह तरीक अठारह और छह का नौ छह सात अठहत्तर, तो आपका अठहत्तर आंसर आ गया यू चुटकियों में। सर एकदम आसान है, मतलब हमें इतना जोड़ना नहीं है, बस एक फॉर्मूला लगाना है, फॉर्मूले पे आंसर ला देना है, बिल्कुल सही बात है। चलो दूसरा क्वेश्चन करते हैं सर, दूसरा क्वेश्चन, चलो प्रथम, प्रथम पांच सौ संख्याओं का, संख्याओं का संख्याओं का योग बताइए योग बताइए। कैसी संख्याएँ कैसी संख्याएँ कैसी संख्या है भाई? 500 आपकी क्या है? 500 आपका क्या है? 500 आपकी प्राकृतिक संख्या है। क्या है? प्राकृतिक संख्या है, यानी कि नेचुरल नंबर या आप कहेंगे पूर्ण संख्या है। क्या? पूर्ण संख्या है, ठीक है? नेचुरल कहिए पूर्ण कहिए। चलो ठीक है भाई, अब आपका 500 बोल दिया गया है, प्रथम 500 तो मतलब लास्ट का आपका n बराबर क्या मिला? N बराबर आपको 500 मिला। चलो बहुत बढ़िया, n बराबर 500 मिला तो फॉर्मूला लगाओ, क्या हो जाएगा? सम बराबर क्या हो जाएगा? सम यानी कि टोटल टोटल बराबर क्या? T बराबर लिख दो ऐसे, n bracket में n plus one बटे दो फॉर्मूला होता है, n की जगह पे 500 ब्रैकेट में 500 प्लस एक, यानी कि 500 प्लस एक बटे दो, तो 200 को 500 से काटो कितना आएगा? 250। सर कितना मिला? 250 गुने 500 प्लस एक, 501। अब मल्टीप्लाई कर दो 250 का 501 में कितना हो जाएगा भाई? चलो करता हूं मैं मल्टीप्लाई, 501 गुने 250 250। चलो जीरो का समय मल्टीप्लाई किया जीरो आया, पांच का किया मैंने पांच एक नम पांच जीरो पांच एम पच्चीस, ठीक है। चलो दो का कर दो, दो एक कम दो, दो जीरो जीरो, दो पंच दस आ गया। चलो हमने जोड़ दिया जीरो पाँच दो पाँच दो एक, कितना आंसर आया? बारह बावन पचास। कितना आंसर आया? टी बराबर कितना? बारह बावन पचास। ये आपका आसानी से आंसर आ गया। अब अगर आप एक से लेके एक से लेके पांच सौ तक संख्याओं को जोड़ते जाते तो हालत खराब हो जाती, एकदम मतलब दिमाग खराब हो जाता, आप जोड़ भी नहीं पाते, हालत एकदम पस्त हो जाती, नानी याद आ जाती। लेकिन आपने फॉर्मूले की मदद से चुटकियों में जोड़ दिया कि बारह यानी कि एक लाख पच्चीस हजार दो सौ पचास होगा, यानी कि सम संख्याओं का योग, ठीक है। तो आपने सीखा कि प्रथम एन संख्याओं का यानी कि प्रथम एन होल नंबर का किस तरीके से आप एडिशन करोगे। चलो आपको होमवर्क में क्या दिया जाता है, एक छोटा सा क्वेश्चन दिया जाता है। क्या पहला क्वेश्चन आपको दिया जाता है होमवर्क का, ये एस डब्ल्यू है पहला वाला, ठीक है। क्या प्रथम, प्रथम 200 प्राकृतिक, प्राकृतिक या इसमें होल नंबर लिखता हूं, प्रथम दस, प्रथम 200, एक सेकेंड, होल नंबर पूर्ण संख्याएं बोलता हूं, ज्यादा अच्छा लगेगा। पूर्ण संख्याओं, पूर्ण संख्याओं का योग बताइए, योग बताइए, ठीक है। अब आपको बताना है योग, ठीक है, क्या बताना है? योग बताना है। अब ये आपका पहला होमवर्क, अभी ऐसा नहीं कि एक ही दूंगा, अभी और दूंगा। चलो पहले आगे क्वेश्चन पढ़ो। अब दूसरा देखो, अब आपसे बोला जाएगा कि सर सम संख्याओं का योग बताइए। क्या बोलेगा आप क्वेश्चन में? बोलेगा प्रथम एन सम संख्याओं का योग बताइए, यानी कि इवन नंबर्स का ऐड बताओ, संख्याओं संख्याओं का योग योग बताइए बताइए, ठीक है। अब प्रथम एन संख्याओं का आप योग बताएंगे, कैसे बताएंगे सर? देखिए पहले तो जानो सम संख्याएं हैं क्या, ठीक है। अगर आपके पास में लिखा है एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस लिखा हुआ है, तो यहां से आप कैटेगराइज करो कि सम कौन है विषम कौन है। तो भाई देखो दो चार छह आठ दस आपका क्या है, ये है आपका सम संख्या। विषम संख्या कौन सी है? विषम संख्या है आपकी एक तीन पांच सात नौ, ये क्या है आपकी विषम संख्या है। जो पीले से मैंने घेरा बना दिया वो विषम संख्या, जो मैंने सफेद से घेरा बना दिया वो क्या है, सम संख्या। तो भाई सम संख्याओं को योग करने का अलग फॉर्मूला है, विषम संख्याओं का योग करने का अलग फॉर्मूला है, पूरा एक साथ जोड़ने का अलग फॉर्मूला है। तो चलो हम लोग पढ़ते हैं कि प्रथम एन सम संख्याओं का योग बताइए। तो भाई देखो प्रथम प्रथम एन सम संख्याओं का योग, सम संख्याओं का सम संख्याओं का योग कितना होगा भाई, योग कितना होगा? ये होता है एन ब्रैकेट में एन प्लस वन होता है। क्या होता है? एन ब्रैकेट में एन प्लस वन होता है। एकदम सिंपल सी चीज है, याद करने योग्य है, इसमें है नहीं कुछ भूलने वाली बात है। पहला वाला फॉर्मूला क्या था? एन ब्रैकेट में एन प्लस वन बटे दो। दूसरे वाला फॉर्मूला यानी कि प्रथम एन संख्याओं का योग क्या होता है? एन ब्रैकेट में एन प्लस वन होता है, ठीक है। चलो ये एकदम आसान चीज थी। अब देखो इस पे हम एग्जाम्पल करते हैं। एग्जाम्पल कैसे करेंगे सर? चलो करो भाई, चलो प्रथम प्रथम पांच सम संख्याओं या सम पूर्ण संख्याओं का पूर्ण संख्याओं का संख्याओं का योग बताइए, का योग बताइए। चलिए बताइए भाई, बताइए प्रथम एन सम संख्याओं का योग बताइए, क्या होता है, क्या होता है? ये हैशटैग एग्जाम्पल है, हैशटैग एग्जाम्पल है। देखो आपके पास में प्रथम पांच सम संख्याओं का, पूर्ण संख्याओं का, तो आपका पांच क्या है? अब देखना हमेशा स्टार्ट प्रथम से होना चाहिए, गड़बड़ा जाएगा नहीं तो। तो आपका पांच क्या है भाई? ये एन है, एन बराबर कितना? पांच। क्या पूछ रहा है? सम संख्या, यानी कि सम संख्या पूछ रहा है, यानी कि इवन। तो इवन वाले का फॉर्मूला क्या होता है? इवन वाले का फॉर्मूला होता है एन ब्रैकेट में एन प्लस वन, एकदम सिंपल सा। एन कितना है सर? पांच, ब्रैकेट में पांच प्लस एक कितना? पांच एक कितना होता है? छह। तो छह पंचे, अब देखो ब्रैकेट के बाद कुछ नहीं है, मतलब मल्टीप्लाई है, तो लगा दो भाई पांच गुने छह बराबर कितना? तीस। सर एक बार चेक कर लीजिए क्या ये आंसर सही आया कि नहीं। चलो देख लो भाई क्या है भाई, आपके पास में होता क्या है, one comma two comma three comma four comma five comma six comma seven comma eight comma nine comma ten. तो इसमें से स्टार्टिंग के पांच इवन नंबर्स कौन कौन से हुए? स्टार्टिंग के पांच इवन नंबर्स हुए सर कौन कौन से, मैं बताऊं? हाँ बताइए, बिल्कुल बताइए सर। स्टार्टिंग के पांच आपके हुए, पहला क्या है दो, फिर क्या है चार, फिर क्या है छह, फिर क्या है आठ, फिर क्या है दस है। तो इनको ऐड करना है, ऐड करना है, चलो कर दो भाई। तो दो चार छह छह छह, बारह बारह, आठ, बीस बीस, दस, तीस। तो आंसर कितना आया आपका? तीस। यहाँ पे भी तीस, यहाँ पे भी तीस मतलब आपका आंसर क्या है? करेक्ट है, ठीक है? आपने किस तरीके से देखा? आपने फॉर्मूला लगाया, यहाँ पे आपने पूरा तरीका देखा। अब यहाँ पे तो आपको आसान लग सकता है, लेकिन यही अगर आपको दूसरे एग्जाम्पल में मैं कह दूं, बताओ बताओ, प्रथम प्रथम 200 संख्याओं का, प्रथम 200 सम पूर्ण संख्याओं का, पूर्ण संख्याओं का, पूर्ण संख्याओं का योग बताइए, योग बताइए। तो आप क्या करेंगे? आप रो देंगे फिर कि 500 200 कैसे जोड़ूं मैं? तो चलो आपके पास में क्या है? फॉर्मूला है, तो n बराबर क्या है? 200। बहुत बढ़िया, ये आपका गिवन है, तो आप फॉर्मूला लगा दीजिए। सम संख्याओं का जोड़, सम संख्याओं का, सम संख्याओं का योग का फॉर्मूला लगाइए। या सम संख्याओं का योग का फॉर्मूला क्या है भाई? N bracket में n plus one. चलो लिखा दो भाई, क्या हो जाएगा? N की जगह पे 200 और ब्रैकेट में 200 प्लस वन। बहुत बढ़िया, क्या हो जाएगा? 200 ब्रैकेट में 201। अब यहाँ पे क्या है? मल्टीप्लाई है, 200 गुने 201। चलो मल्टीप्लाई कर दो भाई, 200 200 गुने 1 का, तो हम तो कर देते हैं सर, आप बताइए, मैं भी कर देता हूँ। 200 जीरो जा जीरो, दो सौ जीरो जा जीरो, दो सौ एक और उसको दूसरे मल्टीप्लाई करो कितना आएगा? 402 आएगा, यानी कि चालीस दो सौ आपका आंसर आया, यानी कि सम संख्याओं का योग कितना आया आपका? चालीस दो सौ आपका आंसर आया। ये क्या है आपका आंसर है, ये क्या है आपका उत्तर है, ठीक है। चलो लिख लो भाई, लिख लो और समझ लो, एकदम आसान तरीका है कि नहीं है, जल्दी बताओ। सर आपको आसानी तरीके से बता रहे हैं कि नहीं। ये आपको दो एग्जाम्पल्स हो गए। अब चलो होमवर्क देख लो। होमवर्क क्या है सर, आप हर बार होमवर्क देंगे? बिल्कुल होमवर्क दूंगा मैं। चलो दूसरा होमवर्क लिखो, दूसरा होमवर्क लिखो। प्रथम, प्रथम पच्चीस, प्रथम पच्चीस सम पूर्ण संख्याओं का, पूर्ण संख्याओं का, पूर्ण संख्याओं का योग बताइए। क्या योग बताइए, योग बताइए, ठीक है। एकदम सिंपल सिंपल से क्वेश्चन दे रहा हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और हम लोग समझते हैं क्या आगे हम लोग पढ़ेंगे और हम लोग क्या सीखेंगे भाई। हम लोग सीखेंगे अब क्या क्या सीख लिए हम लोग, जल्दी बताओ। हम लोगों ने सीखा सम संख्याओं का योग। अब हम लोगों की बारी आती है विषम संख्याओं के योग पे। क्या विषम संख्याओं के योग, चलो लिखो भाई। क्या प्रथम, प्रथम n विषम संख्याओं का योग, विषम संख्याओं का योग, विषम संख्याओं का योग, ठीक है। प्रथम n विषम संख्याओं का योग, चलो बताओ जल्दी, प्रथम n विषम संख्याओं का योग का फॉर्मूला क्या होगा? सर पिछली बार हमने देखा था, अगर आपने एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस लिखा है, नौ दस लिखा है, तो इसमें आपने विषम संख्याएं कौन कौन सी है भाई? विषम संख्याएं को मैंने कैटेगराइज करना बता दिया था। कैसे?
एक आपका क्या है, विषम है, तीन आपका क्या है, विषम है, पाँच आपका क्या है, विषम है, छह, सात आपका क्या है, विषम है, ठीक है, नौ आपका क्या है, विषम है। तो मतलब जो जो मैंने घेरा बना दिया वो क्या है, आपका विषम है। तो आपको ऐसे बोलेगा कि प्रथम पाँच, जैसे सम में होता था वैसे विषम में, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, सिंपल से मैं बता दूँ आपको, इसका फॉर्मूला होता है एन स्क्वायर। क्या होता है, एन स्क्वायर फॉर्मूला होता है, ठीक है, एकदम सिंपल सा है, कुछ इसमें ज्यादा लोचा तो नहीं है। नहीं सर, लोचा तो मुझे बिल्कुल स्पष्ट रूप से समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। चलिए अब देखो, आपको बोला गया प्रथम पाँच एन विषम संख्याओं का योग, क्या, प्रथम, प्रथम पाँच विषम संख्याओं का, यानी कि प्रथम पाँच विषम पूर्ण संख्याओं का, पूर्ण संख्याओं का, पूर्ण संख्याओं का योग बताइए, का योग बताइए। तो आप क्या करेंगे, आप रोने लगेंगे? नहीं, रोना नहीं है, बिल्कुल भी रोना नहीं है, आपको फॉर्मूला पता है। फॉर्मूला क्या है, एन स्क्वायर। तो प्रथम कितना चाहिए, पाँच। तो आपके पास में प्रथम पाँच यानी कि कौन कौन से, एक, तीन, पांच, सात, नौ, पाँच हुए ना। तो चलो पाँच का क्या हो जाएगा, एन बराबर पाँच। तो फॉर्मूला क्या है, एन स्क्वायर लगा दो, फाइव का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर कितना होता है, ट्वेंटी फाइव। अब ये स्क्वायर क्या है सर, स्क्वायर आपने हमको पढ़ाया नहीं है, स्क्वायर मैंने आपको नहीं पढ़ाया, नहीं सर मुझे नहीं पढ़ाया, चलो पढ़ा देता हूं। स्क्वायर मतलब होता है स्वयं का स्वयं से गुना, स्वयं का स्वयं से गुना। चलो देखो यहाँ पे भाई, देखो स्क्वायर, स्क्वायर मतलब क्या हुआ, स्क्वायर मतलब हुआ वर्ग, वर्ग मतलब क्या हिंदी में, स्वयं का स्वयं का स्वयं से स्वयं से गुना, गुना, ठीक है, ये आपका क्या होता है, वर्ग होता है। जैसे एक का एक से गुना कितना हुआ, एक, दो का दो से गुना कितना हुआ, आ, चार हुआ, तीन का तीन से गुना कितना हुआ, ये ऊपर जो मैं दो लगा रहा हूं ये स्क्वायर रूट का सिंबल है, यानी कि स्क्वायर का सिंबल है, वर्ग का सिंबल है। तो तीन त्रिक का नौ, चार का क्या होता है सोलह, पांच का क्या होता है पच्चीस, छह का क्या होता है छत्तीस, सात का क्या होता है उनचास, चलो आठ का क्या होता है चौसठ, नौ का क्या होता है इक्यासी, दस का क्या होता है सौ, ठीक है। चलो पंद्रह तक लिखा दे रहा हूं, बाकी आप लोग बीस तक याद करिएगा, आगे बता दूंगा मैं आपको। ग्यारह का क्या होता है एक सौ इक्कीस, बारह का क्या होता है एक सौ चौवालीस, तेरह का क्या होता है सर एक सौ उनहत्तर, चौदह का क्या होता है सर एक सौ छियानवे, सर पंद्रह का क्या होता है एक सौ छियानवे, हाँ पंद्रह का क्या होता है सर, पंद्रह का स्क्वायर होता है आ, एक सेकेंड दो सौ पच्चीस, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। आगे हम आपको बीस तक भी बता देंगे, नहीं कहिए तो बीस तक भी बता सकता हूं अभी ही मैं, चलो बता दूं क्या, चलो सोलह का स्क्वायर क्या होगा, एक सेकंड दो सौ छप्पन, ठीक है, सत्रह का स्क्वायर क्या होगा दो सौ, एक सेकंड, एक सेकंड, उनचास, दो सौ नवासी। अठारह का क्या होगा? सर अठारह का होगा तीन सौ चौसठ, तीन सौ चौबीस। उन्नीस का क्या होगा सर? एक सेकंड। उन्नीस का स्क्वायर क्या होगा? तीन सौ इकसठ। बीस का क्या होगा सर? चार सौ। लिख लीजिए, ठीक है? ये आपका वर्ग है, पूरा आपको वर्ग याद होना चाहिए और स्पष्ट रूप से याद होना चाहिए, एकदम क्लियर देख लीजिए, ठीक है? कभी भूलना नहीं है। चलिए इसी पे बेस्ड अब क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या है सर? प्रथम प्रथम पांच, पांच वाला तो कर लिए ना, अब चलो कुछ बड़ा कर लेते हैं। कुछ बड़ा मतलब क्या सर? बड़े क्वेश्चन कर लेते हैं। अरे भाई ये क्या हो रहा, चलो हाँ, प्रथम पचास विषम संख्याओं का योग बताइए, विषम संख्याओं का संख्याओं का योग बताइए। तो भाई आपको पता है आपका फॉर्मूला क्या है, n बराबर दिया गया है पचास, तो फॉर्मूला क्या है आपका n square, तो क्या हो जाएगा पचास गुने पचास, यानी कि पचास का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा पच्चीस सौ, कितना हो जाएगा पच्चीस सौ। अब देखो कभी भी अगर आपके पास में जीरो रहता है, जैसे मान लीजिए लिखा गया दो सौ का आपका स्क्वायर बताना है, तो क्या हो जाएगा दो सौ का स्क्वायर मतलब कितने जीरो हैं, दो जीरो, तो चार जीरो लिख दो, तुरंत चार जीरो लिख दो, दो दूनी चार, लो हो गया, ठीक है। अगर तुमसे पूछे कोई छह सौ का स्क्वायर रूट बताओ, तो पहले क्या करो, छह कितना, छह को छह से मल्टीप्लाई कर दो, छत्तीस हो जाएगा, कितना जीरो है, दो जीरो, दो और बढ़ा दो, हो गया छत्तीस, ठीक है। कोई पूछे पचास का बताओ तो पांच का स्क्वायर कर दो पच्चीस, और एक जीरो है तो दो जीरो कर दो, दो जीरो है तो चार जीरो कर दो, छह जीरो है तो बारह जीरो कर दो। चलो बड़ा डिजिट ले लो, कोई बड़ा डिजिट ले लो। चलो कोई कहता है पंद्रह पंद्रह हजार का स्क्वायर रूट बताओ, चलो क्या हो जाएगा, तीन जीरो है ना तो तीन जीरो को छह जीरो कर दो, डबल कर दो, एक दो तीन चार पांच छह, पंद्रह का स्क्वायर क्या आता है भाई दो सौ पच्चीस लिख दो, दो सौ पच्चीस, लो हो गया खत्म। इतना बड़ा डिजिट हमने कर दिया स्क्वायर, ठीक है। जीरो आ जाए तो सिंपल से कर दिया करो, ठीक है। चलो तो हो गया आराम से खत्म आपका, पच्चीस सौ आंसर आ गया। चलो कोई कहता है प्रथम प्रथम आ, पच, आ, कितना, हाँ चलो प्रथम पच्चीस सौ संख्याओं का संख्याओं का पच्चीस सौ विषम संख्याओं का क्या, पच्चीस सौ विषम संख्याओं का योग बताइए। तो पच्चीस सौ विषम संख्याओं का योग क्या होगा, संख्याओं का योग क्या होगा भाई, सिंपल सी चीज है, n बराबर कितना है पच्चीस सौ, तो आपको क्या करना है n square करना है, यानी कितना हो जाएगा पच्चीस सौ गुने पच्चीस सौ हो जाएगा, ठीक है। पच्चीस सौ गुने पच्चीस सौ मतलब कितना, दो जीरो है तो चार जीरो कर दो, एक दो तीन चार हो जाएगा। और पच्चीस का स्क्वायर कितना होता है छह सौ पच्चीस, आपको मैं बता दूं आगे चल के आपको याद करना पड़ेगा। तो छह सौ पच्चीस हो गया, यानी कि छह सौ पच्चीस और चार जीरो, ठीक है, ये आपका आंसर आया। तो ये सिंपल से आपके आंसर है जो कि आपको मिल रहे हैं। अब आपको होमवर्क के लिए मैं क्वेश्चन दे देता हूँ, होमवर्क का क्वेश्चन मैं दे देता हूँ। कहाँ है होमवर्क का क्वेश्चन, हाँ ठीक है यहाँ पे है। चलो होमवर्क का क्वेश्चन तीसरा नोट करो, तीसरा नोट करो होमवर्क का क्वेश्चन कि प्रथम दो सौ विषम विषम पूर्ण संख्याओं का पूर्ण संख्याओं का योग बताइए, संख्याओं का योग बताइए, योग बताइए, ठीक है। ये आपको एकदम स्पष्ट रूप से क्लियर है। चलिए, यही आपका तीन होमवर्क में क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। ये क्या है आपके तीन, ये है आपके होमवर्क क्वेश्चन। होमवर्क बहुत ज्यादा होमवर्क नहीं देंगे क्योंकि आपको बहुत सारे टीचर भी पढ़ा रहे हैं, तो बाकी सारे टीचर भी दे रहे हैं और आपको एक्स्ट्रा पढ़ना भी है, ठीक है, क्योंकि एक ही महीने में बहुत कुछ करना है तो आपको ज्यादा करना पड़ेगा मेहनत, तो इस वजह से तीन क्वेश्चन दे रहे हैं, तीन क्वेश्चन को आप बेहतर तरीके से करिएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Wish all the very best. पढ़ाई करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, और जवाहर नवोदय विद्यालय के लिए एक अलग जोश बना के रख लीजिए कि भाई मुझे एडमिशन लेना ही लेना है, तो जी जान लगा के पढ़िए, ठीक है। चलिए बाय बाय सभी को।